Hello guys, welcome to your channel MBA Wallah. तो आज का जो टॉपिक है वो बड़ा खास होने वाला है। स्पेसिफिकली अगर आप हमारे किसी बैच के स्टूडेंट हैं या कहीं भी अगर आप पढ़ रहे हैं या फिर आपने एक शिद्दत से ठान दिया है कि मैं कैट फोड़ने को आया हूं, and specifically of course our Ignite batch. तो गाइज हम डिस्कस करने वाले हैं what should be a good study plan, a daily time table. और आप भी जानते हैं कि कैट छोटी जर्नी तो है नहीं, कैट है एक लंबी जर्नी। तो इस जर्नी के दौरान हमारे पास रास्ते में हमको कुछ मिल जाते हैं बैकलॉग्स। तो इन बैकलॉग्स को कैसे कवर करना है ये सब हम जानेंगे आज की इस Video में, राइट। आपके मन में काफ़ी सारे सवाल चल रहे होते हैं। कैसे सवाल? कुछ सवाल आपके टाइम पे आ रहे होते हैं इस तरीके के कि सर दिन में कितने घंटे पढ़ूं कि 99 परसेंटाइल आ जाए। भर देते हो आप अपने टीचर्स और मेंटर्स को सिर्फ इन्हीं सवाल से, रिकॉर्डिंग कितनी बार देखनी है, क्या हुआ लाइव क्लास के साथ साथ नोट्स बनाऊं मैं या फिर मैं उसको बाद में देखूं, रिकॉर्डिंग कितनी बार देखूं, और कुछ ऐसे सवाल कि वीकेंड टेस्ट में कितने नंबर आने चाहिए, हर हफ्ते जो मेरे वीकेंड टेस्ट हो रहे हैं उसमें मेरे नंबर बढ़ क्यों नहीं रहे, मेरे नंबर कभी ज़्यादा कभी कम क्यों आ रहे हैं, एंड लास्ट पुराना पड़ा हुआ सर याद नहीं रहता। तो एक प्रॉपर प्लानिंग हो तो ये सारे सवाल आपके स्क्रैप हो जाएंगे और आप देखोगे कि जो आपका ग्रोथ है वो हमेशा पॉजिटिव में चलते रहना है। बस शर्त यह है कि आपको जो मैं एक स्टडी प्लान देने वाला हूँ काफ़ी रियलिस्टिक है। ऐसा नहीं है कि मैंने आपको 24 घंटे में से 18 घंटे, 14 घंटे, 15 घंटे, 10 घंटे पढ़ने को बोल दिया है। मिनिमम आवर्स जितने आपको देने ही पड़ेंगे, राइट, अगर आप कुछ चाहते हो। पर इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आपने इस तरीके को फॉलो किया तो ये जो आवर्स आप दोगे ये आपको एक अच्छा रिटर्न देने वाले हैं। 4-5 महीने बाद यहाँ से आप अपने आप को खुद thanks बोलोगे और अपने ऊपर प्राउड फील करोगे कि आपने एक चीज़ अचीव की है, राइट। चलिए फिर let's get you down to a proper plan and let's make you determined and focus towards your ambition. चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं Live Classes से, राइट। सबसे पहली चीज जो आपका हमारे से इंटरेक्शन होता है किसी भी बैच में होता है लाइव क्लास का। तो लाइव क्लास को कैसे देखने का है, ठीक है। सबसे पहले जब आप अपनी एक लाइव क्लास देख रहे होते हो गाइस, मेरा आपसे सजेशन रहेगा watch your live classes without making notes. You heard me correct, without making notes. Otherwise क्या होता है कि आप क्या करते हो, आपने 3-4 पेन ले रखे होते हैं, रेड ब्लैक ब्लू। जैसे ही सर ने बोला कुछ इंपॉर्टेंट, हाँ अच्छा लगा, आप उसको डब्बे में बंद कर रहे हो, लिख रहे हो, जब तक ऊपर देखा सर आगे निकल चुके हैं। अब आप लाइव क्लास से ऑलरेडी पीछे हो चुके हो, बच्चों के चैट में डाउट्स कुछ और चल रहे हैं, आप कुछ और पढ़ रहे हो। What's the point? Live class फिर वो रही नहीं, आप तो रिकॉर्डिंग की तरह उसको देख रहे हो। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब आप लाइव क्लास में आते हो एक रफ कॉपी लेके आओ। This is not the right time कि आप प्रॉपर नोट्स बना रहे हो। This is the time जब आप सर से सीख रहे हो, आप बेस्ट पोटेंशियल पे अपने फोकस्ड हो स्क्रीन के साथ। कुछ इंपॉर्टेंट लगता है तो उसको फटाफट लिख दो, स्पेसिफिकली मैथ्स में फॉर्मूला, वर्बल में ट्रांजिशन वर्ड्स, एलआरडीआई में छोटे छोटे हैक्स एंड ट्रिक्स, ताकि जब आप उस पर क्वेश्चन लगाने जाओ तो आप उनको बगल में देख के यूज कर सको। मैं अपने टाइम पे जब मैंने प्रिपरेशन करी जेई की या कैट की या जी मैट की, राइट, सब कुछ काफ़ी सक्सेसफुल रही है। तो ये उन्हीं के कुछ हैक्स हैं जो मैंने किए थे, मेरे लिए काम आए थे। मैं एक वाइट शीट लेके बैठता था और एक मैं लेके बैठता था रफ कॉपी। जैसे ही मुझे कोई इंपॉर्टेंट फॉर्मूला या कोई भी पॉइंट लगता था मैं उस वाइट शीट पे लिखता रहता था। बस सिंपल रफ में फटाफट पॉइंट लिख दिया, ताकि जब सर मेरे को क्वेश्चन दे मैं इसको वाइट शीट से देख के यूज कर सकूं, क्योंकि अभी अभी सीखा है, याद तो रहेगा नहीं, तो यहाँ लिख लेता था। अब जब मैं क्वेश्चन लगा रहा हूँ रफ कॉपी पे, पन्ने पलटते जा रहा हूँ, स्क्रैप किए जा रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगला जब क्वेश्चन है तो मुझे ऐसे करके फॉर्मूले नहीं देखने पड़ रहे, मेरे सामने क्या पड़ी है वाइट शीट, उससे फॉर्मूला देखता हूँ, डायरेक्ट लगा लेता हूँ। इसी के साथ साथ मेरी चीट शीट भी तैयार होती चली जाती है, पर इसको सजा के नहीं लिख रहा मैं अभी। तो ऐसे करते करते मैंने लाइव क्लास पूरी लगा ली। मैंने इस क्लास के साथ साथ क्वेश्चंस लगाए, रियल टाइम क्वेश्चंस लगाए, देखा कि जो मेरे कलीग्स हैं या जो मेरे साथ जो मेरा पीयर ग्रुप है वो मेरे साथ साथ कितनी स्पीड पे कर पा रहा है, क्या मेरी स्पीड उनसे तेज है, हल्के है, सर के बराबर है, सर के तेज है या सर से हल्के है। तो प्रॉपर फुल फोकस से लाइव क्लास जैसे ही मैंने देख ली तो मेरा थर्टी टू फोर्टी परसेंट सेट हो जाएगा वो टॉपिक। अब उसके बाद आप लोग बढ़िया सा आधे घंटे का ब्रेक। जनरली हमारी क्लासेस रात में होती हैं, छः से आठ, सात से नौ, आठ से दस। Then you can go for a dinner और अ वॉक, रिलैक्स इट आउट। वापस आओ, आधा घंटा एक घंटा का ब्रेक लेके, and then start your second step which is recap of the video at 1.5x। Now it is the perfect time to make the notes. अब आपको 1.5x पूरी दो घंटे की वीडियो नहीं देखनी है, क्वेश्चंस नहीं देखने, वो तो आपने लगा लिए रफ कॉपी में साथ साथ सीख लिए। हाँ, कुछ एक आध इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा तो उसको लिखेंगे नोट्स में हम, नहीं तो नहीं, सारे थोड़े नोट्स में लिखने लग जाएंगे। सेकेंडली, जहां जहां पे कॉन्सेप्ट आया था वहां वहां पे पॉज करो, प्रॉपरली नोट्स बनाओ। अब आपका वो टाइम है जब आप अलग अलग पन्ने में अलग अलग पेन को लेके डब्बे बना बना के बढ़िया से नोट्स बनाओगे, which are going to help you throughout your journey. इतना करने के बाद आपका 40 टू 60% टॉपिक सेट हो चुका है। अब आपने दो बार ऑलरेडी पढ़ लिया है वो सेम टॉपिक, अब वो कॉन्क्रीटाइज होने लगेगा। अब आपके दिमाग में वो सवाल नहीं आएगा कि पुराना पढ़ा मैं भूल जाता हूँ, क्यों? क्योंकि अब वो सेट होता जा रहा है, राइट। दो बार पढ़ लिया आपने। Then you go for the DPP just after this. अभी जस्ट जस्ट आपने पढ़ा, अब आप डीपीपी लगाओगे, राइट। अब जब आप डीपीपी लगाने जा रहे हो तो आपको पॉजिटिव रहना है। फर्स्ट थिंग, पॉजिटिव रहते रहते आपके जो क्वेश्चंस है वो 10 टू 15 या 15 टू 20 के अराउंड क्वेश्चंस आपके लग चुके होंगे, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका क्या स्किल सेट है, राइट। अब यहाँ आपको घबराना नहीं है, याद रखना एक बात बड़ी छोटी सी, क्या बात याद रखोगे आप लोग, बस इतनी सी बात याद रखना कि कैट में भी 22 सवाल आते हैं, जिसमें से अगर आप 14 या 15 क्वेश्चंस कर दो तो भी आपने कैट में क्वांट का सेक्शन तो फोड़ दिया है। तो guys that means nothing to worry. अगर आपके यहाँ पे 10 टू 15 या 15 टू 20 क्वेश्चन भी लगते हैं तो आप एब्सोल्युटली ब्रिलियंटली सब कुछ कर रहे हो।
राइट। अब इसके बाद आपका 60 टू 75% ये टॉपिक सेट हो चुका है, सिर्फ 20 से 25% बचा जो थोड़ा सा टफ वाला पार्ट है, out of the box questions आ रहे हैं, तो उनको कैसे टैकल करना है वो समझ में आएगा। यहाँ आपका दिन खत्म हो जाएगा। उस स्टेप को हम लास्ट में करेंगे, फोर्थ वाले स्टेप को। थर्ड स्टेप तक आपका दिन खत्म हो गया, अब आप जाके सो गए हो, रात को क्लास करी, वॉक करने गए, फिर आपने ये थोड़ा बहुत पढ़ाई करी, रिवीजन किया, डीपीपी लगाई, and then you are sleeping. अब जब आप सुबह उठोगे, then comes the fourth step, आप रिवीजन करोगे एट टू एक्स, राइट, और वापस से अपने उस डीपीपी को सेकंड को दोगे और आप देखोगे कि 4 से 5 क्वेश्चन आपके डीपीपी में और बन गए। और इसके बाद आपका 75 टू 90% का टॉपिक जो है वो हो चुका है सेट। तो बस इतना सा करना है। अब आप मेरे से एक सवाल करोगे कि सर मेरे पास तो 24 घंटे, 24 घंटे में इतना सब कैसे हो जाएगा? तो बेटा अब आपके लेके आते हैं प्रॉपर TimeTable. बस याद रखना कि एक अनसक्सेसफुल स्टूडेंट के पास भी 24 घंटे हैं और एक सक्सेसफुल स्टूडेंट के पास भी 24 घंटे हैं। सिर्फ फर्क ये पड़ता है कि एक जो बच्चा है वो बेचारा थोड़ा सा परेशान हो जा रहा है बार बार, इंस्टेड ऑफ टेकिंग एक्शंस वो सोचे ही जा रहा है कैसे होगा कैसे होगा, और ये पॉजिटिवली लाइफ को आगे लेके बढ़ रहा है। वो one topic at a time लेता है, वो पूरे कैट को एक बार में सोचता ही नहीं, वो सोचता है आज सिर्फ डिस्टेंस टाइम स्पीड इसके पीछे पड़ेंगे, इसको क्रैक करेंगे। हफ्ते बाद वो सोचता है वर्क रेट टाइम इसके पीछे बढ़ेंगे, क्रैक करेंगे। फिर वो सोचता है RC, he is not taking entire verbal at a single time. वो आरसी करते करते ये नहीं सोच रहा यार पैराजम्बल नहीं बन रहे, पैराजम्बल करते करते ये नहीं सोच रहा कि पैरा समरी नहीं बन रही, राइट। पैरा समरी करते करते उसको ये थॉट्स नहीं आ रहे कि यार आरसी तो बड़े दिनों से लगाए नहीं। वो one thing at a time ले रहा है, आराम से बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। तो अब आपका जो Daily TimeTable होने वाला है जुलाई टू सितंबर, उसकी बात करते हैं। अक्टूबर नवंबर की अलग कहानी है, उसको हम अलग से पढ़ेंगे, मॉक टेस्ट ज़्यादा आ जाएंगे पिक्चर में, उसको हम अलग से देखेंगे। आज की वीडियो हम डिसाइड करते हैं आपकी from July to September and जब तक आपका सिलेबस चल रहा होता है, आप पढ़ रहे होते हो, टॉपिक सीख रहे होते हो। कहानी शुरू करते हैं हम 6 से 7 बजे पे, ठीक है। तो 6 से 7 बजे सबसे पहले आपको करना होता है प्री रिवीजन। मान लेते हैं आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट हुई, ये आपका फर्स्ट मंडे है। प्री रिवीजन में आप बेसिक कर सकते हो, जैसे कि फाउंडेशंस। आपको यूट्यूब पे सारी की सारी वीडियो फाउंडेशंस की मिल जाएंगी, आराम से फाउंडेशन देखो आप। जिस भी टॉपिक को आप आके आज अपनी लाइव क्लास में पढ़ने वाले हो, आपके पास शेड्यूल है, उसका फाउंडेशन देखो, एक बेसिक सेट हो जाएगा। When you enter the class, ऐसा भी नहीं होगा कि आपको बेसिक टर्मिनोलॉजी भी नहीं आती, आपको ऑलरेडी पता है कि हम क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं। हाँ, उसके एडवांस कंसेप्ट आप क्लास से पढ़ोगे, पर ऐसा नहीं होगा कि आप क्लास में आ रहे हो और आपको ये भी नहीं पता कि सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है। रेशियोज परसेंटेज में जा सकता है, परसेंटेज रेशियो में जा सकता है, राइट। सिमिलरली आपको ये तो पता होगा कि क्वेश्चन टाइप आता कैसा है, क्वेश्चंस दिखते कैसे हैं। वर्बल भी बात करूं तो आपको पता चल जाएगा कि आरसी का एक नॉर्मल साइज क्या होता है, आरसी का सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होता है।
कैसे उसको बेस्ट करना है, कैसे उसको समझना है, वो सब आप क्लास में सीख लोगे, पर एटलीस्ट एकदम सब कुछ नया ऐसा नहीं होगा। तो आप छह से सात अपना प्री रिवीजन करो और सात से नौ अपना दे दो लाइव क्लास को। इस समय आप सिर्फ क्लास अटेंड कर रहे हो, फोकस से नोट्स नहीं बना रहे हो, सिर्फ और सिर्फ ढूंढ रहे हो फोकस से कि मैं कहाँ पे लैक करता था और क्या मेरे को अपने अंदर इंप्रूव करना है। उसके बाद आप नौ से दस यहाँ पर आप लोगे एक ब्रेक, ठीक है। So from here to here you have a break, आराम से जाओ, either do your dinner and then go for a walk, relax out हो थोड़ा सा, हो गया अभी, ठीक है, तुरंत रिवाइज नहीं करना, go out, take a walk, brisk walk, come back. अब दस से ग्यारह आपका स्टेप आ जाएगा, step number two, when you are revising the class at one point five x speed और साथ साथ आप नोट्स बना रहे हो, राइट। अब ये वो टाइम है जब अपने नोट्स आप प्रॉपरली बना रहे हो, राइट, ये आपको हेल्प करने वाला है थ्रू आउट। और जैसे ही आपके नोट्स बन जाए एक घंटे के अंदर, उसके बाद go and start your DPP eleven P M onwards. कितनी देर तक ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप ग्यारह से बारह करना चाहते हो ग्यारह से बारह करो, साढ़े बारह करना चाहते हो साढ़े बारह करो, but make sure that you take a proper sleep of around seven to seven and half hours, ठीक है, आठ घंटे भी सो सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब आपने आके यहाँ पे डीपीपी लगाई, जितनी बन गई ठीक है, पॉजिटिव रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपके अगर टेन टू ट्वेंटी के क्वेश्चंस के बीच में भी होते हैं तो घबराना नहीं है, जितने हो गए ठीक है, सो जाओ। अब सुबह आप अपना आराम से उठोगे, ट्यूसडे हो चुका होगा, आठ बजे आपने करना है रिवीजन, ठीक है। तो मान लेते हैं आपने यार दिन में बारह बजे भी रात को आप सो गए हो, तो अपना अपना आराम से साढ़े सात उठो, सेवन एंड हाफ आवर्स की स्लीप लो, आधा घंटा थोड़ा सा फ्रेशन अप हो एंड देन स्टार्ट. अब एट टू एट थर्टी आपका है रिवीजन टाइम, आधे घंटे का रिवीजन जो आप टू एक्स की स्पीड पे कर रहे हो, राइट, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट फटाफट और अपने नोट्स गो थ्रू कर लिए, and this is the second attempt you are giving to the DPP. एक घंटा आपने यहाँ पे दिया है और एक घंटे में सिर्फ कोशिश करो कि फोर टू फाइव और क्वेश्चन बना दो, उनके साथ स्ट्रगल करो। ये स्ट्रगल ही इंपॉर्टेंट है, इस स्ट्रगल में ही आपको सौ चीजें एनालाइज होंगी जब आप अपने सॉल्यूशन से मैच करा रहे होगे, देख रहे हो कि मैं कहाँ गलत गया, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद आपका सीधा दस से पंद्रह परसेंट ऑफ कॉन्सेप्ट क्लियरिटी बढ़ जाएगी। And then the game start again, six to seven pre revision. अगर आप देखोगे तो मैंने नाइन थर्टी टू सिक्स पूरा खाली छोड़ रखा है आपके लिए। किसी का ऑफिस है, किसी का कॉलेज है, जाओ ऑफिस कॉलेज में जाओ, पढ़ाई करो, वापस आ जाओ। यस, इसके बीच में भी आप कुछ कुछ कर सकते हो। स्पेसिफिकली मैंने जितनी भी लाइफ में प्रिपरेशन करी है, मैंने इस टाइम को भी यूटिलाइज किया है। ऑफ कोर्स अगर आप ऑफिस में जाते हो तो ऐसा नहीं होता कि आठ घंटे आप डेस्क जॉब पूरी करी जा रहे हो, राइट। कुछ कुछ लोगों की होती है heavy job and I really have sympathy for them, और उसके बाद भी अगर वो इसको फॉलो करके क्रैक करते हैं तो guys you are the best, you are highly dedicated, you are highly motivated, आपको इन सब टाइम टेबल्स की जरूरत ही नहीं है। पर जो लोग नहीं कर पा रहे हैं, राइट, और जिनके पास ऑफिस में डेस्क जॉब में कहीं से आधा घंटा एक घंटा टाइम निकल रहा है, लंच ब्रेक मिल रहा है, पंद्रह मिनट में लंच करके उसके बाद थोड़ा सा पढ़ लो, क्या पढ़ सकते हो? एक एल आर डी आई का सेट लगा लिया बीस मिनट दे के, एक आपने आर सी लगा दिया बीस पच्चीस मिनट दे के, राइट। ट्रैवल कर रहे हो, मेट्रोज में हो, बस में हो, कैब में हो, कहीं भी हो, कैसे भी ट्रैवल कर रहे हो, मैथ्स के फॉर्मूले रिवाइज कर लिए, जो ये नोट्स आपके चल रहे हैं, वाइट शीट्स चल रही है, इनको रिवाइज कर लिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए अपने रफ नोटबुक से, पर इस प्लान पे चलते रहो। हर एक लाइव क्लास से पहले आप प्री रिवीजन करके आओ ताकि इसका बहुत बेनिफिशियली से आप यूज कर सको। Take a half hour break, one hour break and then start with the note making. उसके बाद डीपीपी का फर्स्ट राउंड, अगले दिन उठ के सेकंड राउंड। इस तरीके से आप अपनी Live Classes को करो एंड I assure you कि आप अपनी Live Classes को कैपिटलाइज कर पाओगे। नहीं तो आप ना रैंडमली भटकते रह जाओगे, आप कुछ प्लान ही नहीं कर रहे हो। आप ये सेवन टू नाइन वाली लाइव क्लास में अचानक से आए तो ओ लाइव क्लास है, चलो भाई क्लास करेंगे। अब क्लास में आगे पंद्रह मिनट में आप एकदम डिमोटिवेट हो जाते हो, क्योंकि कुछ बच्चे आंसर कर रहे होते हैं, वो तो ये करके आए, आपको बेसिक भी नहीं पता, ए बी सी डी भी नहीं पता। तभी तो सारे टीचर्स ने हंड्रेड आवर्स का फाउंडेशन बना के आपके लिए सजा दिया यूट्यूब पे कि बेटा बेसिक देख के आओ, बेसिक देख के आओ। टीचर कह रहा है आपसे बार बार, आप देखो उसको, मजा आएगा। टीचर ने अपना एक एक घंटा, एक एक मिनट उसमें यूटिलाइज करके शिद्दत से आपको दिया है, आप उसको आराम से देख के आओ, आपको ये करने में एकदम मजा दुगना हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी इसको देख रहे हैं, जो भी देख रहे हैं ना गाइस, यहाँ पे भी आगे कमेंट कर देना ताकि बाकी बच्चों को पता चल जाए कि मजा दुगना कैसे होता है, राइट। काफी सारे बच्चे मैसेजेस करते रहते हैं, मैं बोल रहा हूँ आप अपने साथ अप्लाई करके देखो ये फाउंडेशन के बाद Live Classes, आपको मजा आ जाएगा। आप सेल्फ एनालाइज करके आप फिर आगे देखना यहाँ पर लिखोगे, उसके बाद नोट्स बनाने आराम से, ताकि ये लाइव क्लास पूरे हंड्रेड परसेंट फोकस से देखो। तो ये आपका कुछ जो है प्लान रहना चाहिए। ये हो गई मंडे से फ्राइडे की बात। अब सैटरडे संडे को क्या करना है, बैकलॉग्स भी तो हैं, उनकी कहानी देखो। सैटरडे को नौ से बारह आप करो अपना आराम से revision of the entire week. तीन घंटे आपको दे रहा हूं मैं, एंटायर वीक का रिवीजन करो, जितने भी आपने चीट शीट्स बनाए, नोट्स, क्वांट, एल आर डी, और आराम से रिवीजन करो तीन घंटे। अब बारह से पांच अगर आप देखोगे तो आपको पांच घंटे का गैप दिया है मैंने, राइट। पांच घंटे का आपको गैप दिया गया है। क्यों दिया गया है? तीन घंटे आपने यहाँ पढ़ लिया, आप थक गए हो, ठीक है। Now you do your leisure work. Saturday है, वीकेंड है, जो घर के काम है करो, ऑफिस का कुछ छोटा मोटा है तो निपटाओ, रिलैक्स आउट, राइट। लंच करो, लंच करके आराम से सो जाओ, राइट। तीन बजे सो के चार साढ़े चार उठ जाओ, फ्रेश दिमाग से एकदम फाइव टू सेवन आप अपना टेस्ट लगाओ। दो घंटे का टेस्ट लगाओगे, एकदम फ्रेश माइंड आपने लगाया है। And this time actually overlap somewhere between the CAT का स्लॉट थ्री। तो आपका जो माइंड है आप उसको ट्रेन कर रहे हो, सुबह भी पढ़ लिए, शाम को भी पढ़ लिए, ताकि आप थोड़े से ट्रेन हो जाओ। स्लॉट वन या थ्री में से कुछ आए तो आप थोड़े से ट्रेंड हो, आप उस टाइम पे आपका दिमाग जो है एक्चुअली अपने आप चलने लग जाता है फिर, राइट। सात बजे टेस्ट हो गया, खत्म, घर जा रहे हो आप, आप जाओ अपना डिनर करो, वॉक करो थोड़ा, सीधा पेपर खत्म करके एनालिसिस करने मत बैठ जाओ, अब इसके बाद आप जाओ नौ बजे अपने बैकलॉग्स खत्म करो, टेस्ट एनालिसिस देखेंगे, आराम से करेंगे, ठीक है, कल करेंगे, अभी हो गया, अभी करेंगे ना इसको, ठीक है। मैं ऐसा करता था, कुछ लोग यहाँ पर एनालिसिस कर सकते हैं और यहाँ पर बैकलॉग खत्म कर सकते हैं, अप टू you कि आपको क्या स्ट्रेटजी पसंद है। मैं टेस्ट के बाद तुरंत जो है एनालिसिस नहीं करता, थोड़ा सा ना फिर अगर टेस्ट अच्छा हो गया तो, तो बहुत बढ़िया, पर अगर किसी कारणवश टेस्ट खराब हो गया हो, यहीं एनालिसिस कर लिया और पता लगा कि खराब हो गया है, तो पूरा सैटरडे संडे खराब हो जाता है, मन जो है थोड़ा डीमोटिवेटेड रहता है और फिर सैटरडे संडे को कैपिटलाइज नहीं कर पाते, होता है यार छोड़ यार कौन कर रहा है। तो मैं नहीं करता था, मैं इस टाइम को यूटिलाइज करना चाहता हूँ फ्रेश माइंडली। तो मैं अपना यहाँ पे आराम से बैकलॉग अगर कोई है तो ख़त्म करता था। Backlogs can be of DPP, backlog can be of live class, ठीक है। उसके बाद टेन थर्टी टू इलेवन मैंने एक आरसी लगाना है, एक एलआरडी है। यहाँ पर मैं अपने आप को टाइम में लाने का ट्रेन कर रहा हूँ। पंद्रह मिनट में मैं एक आरसी कर रहा हूँ जितना भी बने, और पंद्रह मिनट में मैं एक एलआरडीआई कर रहा हूँ जितना भी बने, ठीक है। तो I am trying to see कि मैं अभी भी टाइम में आ रहा हूँ कि नहीं आ रहा हूँ। एक एक करा और सो गया। अगले दिन सुबह उठा फ्रेश, मैंने टेस्ट एनालिसिस किया। इस पर ही पूरी एक Video लेके आऊंगा, ठीक है। टेस्ट एनालिसिस कैसे करते हैं, अभी तो क्या कर रहे हैं कि बस टेस्ट का डेट लिख देते हैं, एक एक्सेल बना देते हैं, उसके नंबर ऑफ मार्क्स लिख देते हैं, क्या एनालाइज हो रहा है, क्या स्ट्रेंथ्स है, क्या वीकनेस है, किस पे वर्क करना है, कुछ पता ही नहीं है। अब टेस्ट एनालिसिस तीन घंटे आराम से शिद्दत से, कैसे इसमें तीन घंटे लगते हैं अगली Video में प्रॉपरली सिखाऊंगा मैं। उसके बाद अगर कोई बैकलॉग्स हैं तो ख़त्म करो in the terms of DPPs, और अगेन Live Classes कोई छूट गई है तो। फिर यहाँ पे डेढ़ घंटा आरसीज और एलआरडीआई की प्रैक्टिस, और लास्ट में आधा घंटा क्वांट प्रैक्टिस और सो जाओ। आपकी आरसी और एलआरडीआई की प्रैक्टिस थोड़ी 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 चलती रहनी चाहिए डेली, राइट। खास करके सैटरडे संडे पे तो चलती ही रहनी चाहिए, क्योंकि ये एक, एक ना एक मैं बोलूँगा तो ओवरऑल सेट है, ठीक है। क्वांट का सिलेबस बहुत ज़्यादा है, प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस है, चलती रहती है वो। तो आप ऑफिस में बैठे हो तो आप क्वांट प्रैक्टिस कर लेते हो, चलो पंद्रह मिनट है चार क्वेश्चन लगा लिए, ट्रैवल कर रहे हो चार क्वेश्चन लगा लिए। पर आरसी कैसे नहीं, प्रॉपर फोकस चाहिए। एलआरडीआई कैसे नहीं, प्रॉपर फोकस पेन पेपर चाहिए, बिना उसके नहीं होने वाला। आरसी हवा में नहीं कर सकते आप, राइट। एलआरडीआई हवा में नहीं कर सकते आप। You need a pen paper specifically for LRDI. LRDI बिना टेबल के तो कर नहीं पाओगे, पर क्वांट कर सकते हैं कभी कभी, है ना। हाथ पे भी लिख के कैलकुलेशन होके चलता है, राइट। तो इसलिए क्वांट तो इधर उधर कहीं से टाइम निकल के होता रहता है, तो इसको प्रॉपरली हमने बैठ के फोकस से टाइम देना है। तो इसलिए सैटरडे में भी डाला हुआ है, संडे भी डाला हुआ है। ये आपका सैटरडे संडे का TimeTable है। Follow this time table Monday to Sunday from your July to September. October नवंबर का भी चाहिए होगा तो कमेंट में बता देना, मैं लेके आ जाऊंगा कि मॉक टेस्ट के साथ साथ सब कैसे करना है, ठीक है गाइस। तो this is your proper time table. Now let's move to backlogs. तीन चार महीने का समय है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि बैकलॉग्स ना आए। बीच में ऐसा समय आएगा ही आएगा कि आपके बैकलॉग्स लग जाएंगे, कभी कोई क्लास मिस होगी, कभी कुछ होगा। तो आप नोटिस करो कि पीछे मैंने आपको दो बैकलॉग से स्लॉट दे रखे हैं, सैटरडे और संडे को, यहाँ दो घंटे का, वहां डेढ़ घंटे का। आप बस एक काम कर रहा हूँ, ये सब कुछ मत करना कि फ्रेंड को फोन कर रहे हो अपने, भाई तेरा भी बैकलॉग लगा, हाँ मेरा भी लगा है, चिल हो गया, इसका भी लगा है, मेरा भी लगा है, सबका लगता है, एक्शन नहीं लिया ना। ये करना, मेंटर को फोन कर दे रहा सर प्लान बता दो, बैकलॉग लग गया क्या करूं, बैकलॉग लग गया क्या करूं, इन सबसे कुछ नहीं होने वाला। आपका बैकलॉग कवर हो रहा है क्या? नहीं। स्ट्रेस लेने लग जाओगे, स्ट्रेस लेने से कुछ फायदा हो गया? नहीं। लाइव क्लास में ही परेशान रहोगे, बैकलॉग भी बैकलॉग लगा रहेगा। लीव टॉपिक, ये तो बहुत ही वेस्ट है, रैंडमली टॉपिक्स तो आप छोड़ नहीं सकते। तो करना क्या है, पांच दिन की जगह आप सेवन डेज क्लास शुरू कर दो, ठीक है। और अगर आपकी फोर डे क्लासेस है तो फोर डेज की जगह सेवन डेज क्लास शुरू कर दो। हर हफ्ते दो या तीन वीडियो का बैकलॉग होना शुरू खत्म हो जाएगा आपका। लाइन से आप बैकलॉग खत्म करते हुए चलो, जबरदस्ती Live Classes में मत कूदो। इनफैक्ट Live Classes वाले टाइम पे भी फटाफट पीछे वाली वीडियो देख रहे हो, राइट? क्योंकि आप क्या करते हो, बैकलॉग लग गया, लाइव क्लास में आके बैठ गए। अब डिस्टेंस टाइम स्पीड थ्री फोर करी नहीं, आप फाइव कर रहे हो। वर्क रेट टाइम वन टू क्या नहीं, थ्री कर रहे हो। आरसी वन टू थ्री करी नहीं, आरसी फोर कर रहे हो। पैराजम्बल के नॉर्मल वाले क्वेश्चन लगाए नहीं, सीधा टीटा पे आ गए, आपसे बनेगा नहीं, बाकी बच्चों से बन रहा होगा। आपको क्या होगा, स्ट्रेस, क्या होगा, डिमोटिवेशन। तो वहां पे लाइव क्लास से कुछ फायदा होने नहीं वाला, वो आपको दोबारा वैसे भी देखनी ही पड़ेगी, आधा ही समझ में आएगा। तो उस टाइम पे लाइव क्लास फटाफट छोड़ो और अपना बैकलॉग कवर करने जाओ। पांच की जगह सात क्लास करो, ज्यादा से ज्यादा आपका चार क्लास, छह क्लास, आठ क्लास का भी बैकलॉग लग गया होगा तो भी चार हफ्ते में आप कैचअप कर लोगे और आप लाइफ के साथ जुड़ चुके होगे। समझे बात आप? तो आपका जैसी बैकलॉग लगो, it is time to take action rather than randomly calling and texting everybody in the house telling कि बैकलॉग लग गया, बैकलॉग लग गया। पांच दिन चार दिन क्लास होती है, सात दिन करना शुरू करो। Forget live classes and quickly watch recordings जब तक आप लाइव के बराबर नहीं आते। यहां पर आके वैसे भी मजा नहीं आने वाला आपको उतना, right? And then don't stress, keep going, अपने आप को पुश करते रहो। यस, उस समय आपको शायद अपने सर का या अपने मेंटर का या अपने टीचर का वो लाइव मोटिवेशन नहीं मिल रहा होगा, पर कोई बात नहीं, अपने अंदर वो फायर स्पार्क करके रखो and keep going. Just target बना लो कि वो दिन आएगा जब मैं वापस सर के साथ लाइव क्लास में बैठा हुआ हूँगा, और उसके लिए पांच की जगह सात दिन, चार की जगह सात दिन, तीन तीन क्लासेस कवर हफ्ते में, दो तीन हफ्ते में वापस अपन बराबर। एंड लास्ट, अब लेजीनेस मत करना and try to reach up to the date. बहुत लोग कहते हैं बैकलॉग लग ही गया है, देखनी तो रिकॉर्डिंग ही है, तो चलो अपनी पेज पे देखते हैं, रिकॉर्डिंग ही देखते चले जाएंगे। नहीं, आप टारगेट ही मिस कर दोगे, ट्रेन ही छूट जाएगी। वही मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि आप सात दिन करो, एम बना लो कि सर के पास तक पहुंचना है, लाइव में जुड़ना है, और लेजीनेस मत पाल लेना। एक बार बैकलॉग लग गया कि अब तो लग गया, लगाते रहेंगे, यही गड़बड़ होती है। उस समय आपका एम होना चाहिए फटाफट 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 किसी भी तरीके से मेरे को लाइव क्लास तक पहुंचना है।
That's it. इस तरीके से फॉलो करो and you will see that you have reached from a unsuccessful student to a successful aspirant who is very near to his dreams और हर ड्रीम्स। तो गाइस इस Video को आज यहीं ख़त्म करते हैं। स्टे ट्यून्ड, मैं आगे मॉक टेस्ट का एनालिसिस डिटेल में लेके आऊँगा। तब तक के लिए अपने TimeTable को फॉलो करो and of course now you know how to watch the live classes and use it for maximum efficiency. तो तब तक मिलते हैं and let's make your ambitions into reality. Follow this for your backlogs and timetable. Take care guys, bye bye and good night.